सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज, कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? कर्नाटका में, उत्तराखंड में, Arunachal Pradesh, Tamil Nadu. Your time starts now. Answer is Uttarakhand. तो उत्तराखंड में लोकेटेड है जो Corbett national park. Jim Corbett National Park is the oldest national park in India and was established in 1936 as Hailey National Park to protect the endangered Bang- Bengal tiger. It is also located in the Nainital district and uh, Pauri Garhwal district of Uttarakhand and was named after the hunter and naturalist Jim Corbett. ठीक है, तो उनके नाम के ऊपर इनको जो है इस पार्क का नाम पड़ा है, नेशनल जो पार्क है। सो, इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? हरियाणा में, वेस्ट बंगाल में, उत्तराखंड में या तेलंगाना में? Your time starts now. चलिए देख लेते हैं इसका आंसर, और इसका आंसर है उत्तराखंड में Govind Pashu Vihar National Park and Wildlife Sanctuary is national park in Uttarakhand, India, established initially as wildlife sanctuary in 1955 and was later converted into, into a national park. It is named after the prominent Indian freedom fighter, politician Govind Ballabh Pant, who became Home Minister in 1955 and is remembered for his achievement and establishing Hindi as an official language. ठीक है, उनकी याद में ये बनाया गया था। सो, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना क्या है। लावालौंग मेला सेलिब्रेट कहाँ पे किया जाता है? महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, झारखंड या Telangana? Your time starts now. Answer देख लेते हैं इसका आंसर है झारखंड। झारखंड में लोकेटेड यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है लावालौंग मेला। और बिगेस्ट कैटल फेयर है, फेयर है जो यहाँ पे छात्रा डिस्ट्रिक्ट है झारखंड की, वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, ओनम फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है? Kerala, West Bengal, New Delhi, Tamil Nadu. Your time starts now. Answer देख लेते हैं। आंसर है इसका केरला। सो केरला में मनाया जाता है Onam is the Hindu festival with origin origin in the state of Kerala. It falls the Malayalam calendar month of Chingam. ठीक है, सो ये केरला का फेस्टिवल है, वहाँ पे मनाया जाता है। और फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, राजा दिनकर कैलर केलकर म्यूजियम कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में है? कर्नाटका, वेस्ट बंगाल में, महाराष्ट्र में या तेलंगाना में? Your time starts now.
तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है महाराष्ट्र में लोकेटेड है। The Raja Dinkar Kelkar museum is in Pune, Maharashtra, India. It contain the collection of the doctor Dinkar Ji Kelkar 1896 to 1990। ठीक है, सो उनकी जो uh, याद में ये बनाया गया है, dedicated to the memory of only his son Raja. ठीक है, सो उनकी यहाँ याद में ये बनाया गया है म्यूज़ियम। तो नागपुर सेंट्रल म्यूज़ियम कहाँ पे लोकेटेड है? नाम से भी पता लग सकता है, Karnataka, West Bengal, Maharashtra, Tamil Nadu. Your time starts now. Answer देख लेते हैं। आंसर है इसका महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में जो है museum located, Nagpur central museum popularly known as Ajab Bangla is located in Nagpur, Maharashtra, India. Established कब किया गया था? 1863। Nagpur central museum is one of the oldest museum in India and Maharashtra. It is hold important artifact such as dinosaurs, fossils, coins, coins, ancient inscriptions, sculptures, arms, tribal uh, artifacts from prehistoric to the modern time. ठीक है, सो इतने सारे यहाँ पे ये चीज़ें लोकेटेड हैं जो पुरान पुरानी चीज़ें होती थी, ये उन चीज़ों के लिए मशहूर है यहाँ पे। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? बक्रेश्वर जो थर्मल पावर स्टेशन है कहाँ पे लोकेटेड है? कर्नाटका में लोकेटेड है, वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है या केरला में? So your time starts now. Answer देख लेते हैं। आंसर है इसका वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। बक्रेश्वर जो थर्मल पावर स्टेशन है West Bengal power development corporation limited is the power station with installed capacity कितनी है? 1050 megawatt and it is purpose for the capacity expansion of another 500 megawatt. ठीक है, सो अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जो फराक्का सुपर थर्मल पावर स्टेशन है वो कहाँ पे लोकेटेड है? केरला में है, वेस्ट बंगाल में है, आंध्र प्रदेश में है या तमिलनाडु में? Your time starts now. चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है वेस्ट बंगाल। तो ये जो सुपर थर्मल पावर स्टेशन है ये वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। फराक्का सुपर जो thermal power plant located in Birbhum district of Indian state of West Bengal में है। The power plant is one of the coal based power plant of NTPC. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? जो बारूनी थर्मल पावर स्टेशन है कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में है? सो ऑप्शंस देख लेते हैं हम।
पंजाब में है, बिहार में है या Haryana? Your time starts now. So answer है इसका बिहार। बिहार में लोकेटेड है। और बारौनी जो थर्मल पावर स्टेशन है is existing four four seventy megawatt coal fired power station earlier owned by Bihar State Electricity Board. The power station is located in Barauni in Begusarai district, Bihar, India. और जो बारौनी थर्मल पावर स्टेशन है in Bihar came into existence कब आया था? Association with the Russian collaboration and come, come into operation in year of 1962। ठीक है, 1962 में इसका जो काम है यहाँ पे चालू हुआ था। ठीक है, सो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। लोध फॉल कहाँ पे लोकेटेड है? Jharkhand, Meghalaya, Karnataka, Madhya Pradesh. Your time starts now. Let's see the answer. Answer is Jharkhand में लोकेटेड है। जो लोध फॉल है झारखंड में लोकेटेड है और कितनी ऊंचाई है इसकी? 143 metre. The Lodh fall also known as Buddha Ghag is the waterfall in the mid forest of the Palamu uh, Tiger Reserve, South Division of Latehar district and in Jharkhand state of India. It is the, uh, it is the highest waterfall in the Jharkhand and 21st highest waterfall in India. ठीक है, so thank you so much for watching. अगर आपको quiz अच्छा लगा हो तो please do like, share and comment. अगर कोई सजेशन हो तो ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much for watching.